हेलो एवरीवन, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स को NCSC यानी नेशनल चिल्ड्रन Science Congress से रिलेटेड बहुत सारे डाउट थे, तो मैं आज एक प्रोजेक्ट शेयर कर रही हूँ आपके साथ। इसमें क्या टॉपिक्स ले सकते हैं, कैसे डेटा कलेक्शन करना है, कैसे Log book प्रिपेयर करनी है, वो सब कुछ क्लियर हो जाएगा आपको। तो यहाँ देख सकते हो स्टूडेंट ने ये मैप भी शेयर किया है कि उसने कौन-कौन सी लोकेशन से डेटा कलेक्शन किया है। अब हम देखते हैं Log book बनाना। तो यहाँ पर स्टूडेंट ने डेट वाइज लिखा है कि किस डेट को उसने ग्रुप क्रिएट किया, कौन-कौन से उसके मेंबर्स थे। अब नेक्स्ट टाइम के मीटिंग में एक सेकेंड डेट लेंगे, उस डेट को हमने टॉपिक डिसाइड किया हमारे ग्रुप के मेंबर्स ने, क्या टॉपिक है, recycling leads to sustainability and sustainability leads to better future. अब स्टूडेंट्स ने Survey कलेक्शन के लिए कुछ क्वेश्चनायर प्रिपेयर किया है कि लोग रिसाइकलिंग के बारे में जानते हैं कि नहीं, किन किन चीज़ों की रिसाइकलिंग के बारे में वो जानते हैं, क्या वो रिसाइकलिंग करते हैं, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस उन्होंने बनाए हैं और सारे लोगों को ये क्वेश्चनायर दिया है, Survey किया है उन्होंने। नेक्स्ट डेट को स्टूडेंट्स ने खुद भी पेपर को रिसाइकल करना ट्राई किया है। उन्होंने न्यूज़पेपर के छोटे-छोटे पीसेस लिए, उसमें पानी पोर कर दिया और उसके बाद उसको क्रश कर दिया या टेन मिनट्स तक उसको ब्लेंड करते रहे। तो उसके बाद उन्होंने स्ट्रेनर की हेल्प से वो एक्स्ट्रा वाटर को निकाल दिया, उस पर स्पॉन्ज या फिर एक कॉटन टॉवल में रख के उसका एक्सेस वाटर रिमूव करते रहे। बार बार चेक किया कि ये सूख गया है कि नहीं, और इसके बाद हमारा रिसाइकल्ड पेपर रेडी है। स्टूडेंट्स ने नेक्स्ट डेट को अपना Survey कंप्लीट किया और साथ ही में Survey का एक्सपीरियंस लिखा है कि कैसे कुछ लोगों ने उनको बहुत ही सपोर्ट किया, कुछ लोगों ने कोऑपरेट नहीं किया, पर जैसे भी करके उनका Survey कंप्लीट हुआ एक लार्ज नंबर ऑफ पॉपुलेशन में। इसके बाद उन्होंने बताया कि रिजल्ट ऑफ रिसाइकल पेपर क्या रहा। हम सभी को पेपर रिसाइकल ज़रूर करना चाहिए क्योंकि बहुत सारा पेपर वेस्ट करने से बहुत सारे प्लांट्स और एनर्जी वेस्ट हो रही है। Recycling saves energy, conserve natural resources and protects our environment. Paper recycling के बाद अब उन्होंने प्लास्टिक रीयूज़ के बारे में लिखा है कि प्लास्टिक की एम्प्टी बॉटल्स को हम कई तरह से रीयूज़ कर सकते हैं, सामान को फिल करने के लिए या फिर कुछ फ्लावर पॉट्स वगैरह बना सकते हैं, कुछ पेपर फ्लावर्स बना के इस एम्प्टी बॉटल में डाल के वूल वगैरह कवर करके फिर इसको हम हैंग कर सकते हैं, अपने घर को डेकोरेट करने में इसे यूज़ कर सकते हैं। इस प्रोजेक्ट का मेन पर्पज़ है to promote, pursue, expand recycling opportunities.
Though paper recycling is very common topic, फिर भी बच्चों ने ये टॉपिक इसलिए लिया ताकि वो स्प्रेड कर सकें अवेयरनेस को। बहुत सारे लोग इसके बारे में जानते ही नहीं हैं, कुछ लोग जानते तो हैं पर वो करते नहीं हैं। तो इस तरह से हम बहुत सारा पेपर बचा सकते हैं और एनवायरनमेंट पोल्यूशन को कंट्रोल कर सकते हैं, हमारे आसपास की बहुत हद तक गंदगी को भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। Many people know about recycling but they don't desire to contribute about it. अब तक रेफरेंसेस, चार्ट वर्क और मैप वर्क कंप्लीट हो गया है। अब हम करने जा रहे हैं डेटा Analysis. यहाँ पर हमने चार्ट्स बनाए हैं to show responses of how many people know और not know about recycling and responses from where do people get to know about recycling. Then responses of how many people dispose of recyclable and non-recyclable materials separately, and if you do recycling, what materials do you recycle. इस तरह के वेरियस टॉपिक्स को लेकर हमने कंपैरेटिव सा एक चार्ट बना लिए हैं। इस तरह से हमने सारे कलेक्टेड डेटा की Analysis कर ली है। अब अपनी ये Survey और उसके डेटा Analysis के बाद हमने अपनी स्ट्रैटेजी और फ्यूचर प्लान प्रिपेयर किया है।
इसका रिजल्ट ये है कि many people believe that recycling can only be done in industries. Paper is the most recyclable material by people and school is the best source for educating people about recycling. Future plans में रिसाइकलिंग सस्टेनेबल
प्रैक्टिस है और as a future plan more and more awareness should be created कि लोग रिसाइकलिंग करें और रिसाइकल्ड मटेरियल ही परचेज़ करें।